तो सभी प्यारे छात्रों का एक बार फिर से स्वागत है और आगे बढ़ते हुए आज हम करेंगे प्रश्नावली तीन दशमलव तीन का प्रश्न क्रमांक दो का ये चौथा क्वेश्चन। तो एक बड़ा सा सवाल दिया गया है, लेकिन बहुत आसान है, बस ध्यान से समझना और कॉपी पेन लेकर बैठ जाओ। हम लोग उसी तरीके से सॉल्व करेंगे जैसा एग्जाम में करना है, तो आपके नोट्स भी बन जाएंगे और आपको समझ भी आ जाएगा। देखो, इसमें दिया गया है कि मीना रुपए दो हजार निकालने के लिए बैंक गई। मतलब मीना नाम की एक लड़की है जो बैंक गई है, दो हजार रुपये उसे निकलवाने हैं। तो उसने खजांची से, खजांची मतलब जो वहां पे कैशियर बैठा हुआ है, उससे कहा कि मुझे पचास रुपए के नोट चाहिए और सौ रुपए के नोट चाहिए। अब हो सकता है कि उसके घर में मेहमान आए हों तो उसे लिफाफे में छोटे बच्चों को पचास पचास के नोट देने हैं और जो बड़े जन आए हैं उनके लिए सौ सौ रुपये लिफाफे में बंद करके देना होगा। तो उसने खास तौर पे कहा कि मुझे कुछ पचास के नोट चाहिए और कुछ सौ के नोट चाहिए। अब सवाल में ये पूछा गया है कि वो पचास रुपए के नोट कितने लिए उसने और सौ रुपए के नोट कितने लिए। बल्कि सवाल में यह भी हमें बताया गया है कि मीना ने कुल पच्चीस नोट प्राप्त किए हैं। पच्चीस नोट प्राप्त किए हैं, इसका मतलब ये है कि मीना ने पचास रुपए के कुछ नोट लिए हैं। जैसे मान लो कि यहाँ पे ये पचास पचास के नोट हैं, ऐसे समझो, थोड़ा सा ये अलग तरीके से बता रहा हूँ, ये पचास पचास के नोट है और ये मान लो सौ सौ के नोट हैं। ठीक है, ये कुछ देर के लिए मान लो कि ये सौ सौ के नोट हैं, ये पचास के हैं और ये सौ सौ के हैं। तो पचास रुपए के नोट हैं और सौ रुपए के नोट हैं, दोनों मिला के मीना ने टोटल पच्चीस नोट प्राप्त किए हैं। पच्चीस नोट है मीना के हाथ में, लेकिन ये पता नहीं है कि पचास के नोट हैं कितने और ये भी पता नहीं है कि सौ के नोट हैं कितने, लेकिन ये भी पता है कि दोनों मिला के पच्चीस नोट हो रहे हैं। पचास के नोट गिन लें और सौ के नोट गिन लें तो दोनों मिला के पच्चीस नोट हो रहे हैं और साथ में दोनों की जो वैल्यू है वो दो हजार रुपये है। मतलब दोनों रुपए मिला दें तो वो दो हजार रुपये, मतलब मीना दो हजार निकलवाने के लिए बैंक गई तो उसने कैशियर से बोला कि पचास रुपए के नोट भी दे दो और सौ के भी दे दो, तो उसने दे दिए। टोटल नोट उसने गिने तो पच्चीस नोट थे, उसमें पचास के भी शामिल थे और उसमें सौ के भी शामिल थे। तो टोटल दो हजार के नोट उसने दिए। दो हजार के कितने नोट दिए? पच्चीस नोट शामिल किए। अब देखो, थोड़ा सा सवाल को अच्छे से समझना। तो इस सवाल की शुरुआत कहां से करोगे? देखो यहां पे आखिरी हिस्सा पढ़ो, उसने पचास रुपए और सौ रुपए के कितने कितने नोट प्राप्त किए। अब तुम्हें तो पता है नहीं कि पचास के नोट हैं कितने, दो हैं कि चार हैं कि पांच हैं, और ना तुम्हें यह पता है कि सौ रुपए के नोट कितने हैं, पाँच हैं कि छह हैं। तो पचास रुपए के जितने भी नोट हैं उनकी संख्या एक्स मान लो। जैसे यहाँ पे मैं समझा रहा था जहाँ पे कि पचास रुपए के कितने नोट हैं ये हमें पता नहीं है, तो उनकी संख्या एक्स मान लो। तो और सौ रुपए के जितने भी नोट हैं उनकी संख्या क्या मान लो, बाई मान लो। तो एक्स और वाई दोनों मिला के पच्चीस हैं, ये हमें पता चल जाएगा एक समीकरण। और पचास रुपए के जितने भी नोट हैं तो कुल वैल्यू कितनी हो जाएगी उनकी, पचास एक्स। और सौ रुपए के जितने भी नोट हैं, मान लो बाई नोट है, तो टोटल रुपया कितना हो गया, सौ बाई। जैसे मैंने आपसे कहा कि पचास रुपए के चार नोट हैं तो कुल कितने हो गए, तो पचास गुणे चार करोगे। उसी तरीके से पचास गुणे चार करोगे तो कितना आएगा, पंचों के बीच दो सौ रुपए हो जाएँगे टोटल। अगर आपके पास पचास रुपए के चार नोट हैं, थोड़ा दिमाग लगाओ, अगर आपके पास पचास रुपए के कितने नोट हैं, चार नोट हैं, तो मैंने आपसे कहा कितने रुपए हैं, तो आप कहोगे दो सौ रुपए। उसी तरीके से मैंने आपसे कहा कि पचास रुपए के आपके पास एक्स नोट है तो कितने रुपए हो गए, तो आप कहोगे सर पचास एक्स हो गए मेरे पास। अगर मैं आपसे कहूँ कि आपके पास पचास रुपए के एक्स नोट हैं तो टोटल कितने रुपए आपके पास हैं, पचास एक्स। उसी तरीके से मैं आपसे कहूँ कि आपके पास सौ रुपए के बाई नोट हैं तो टोटल कितने पैसे होंगे, तो आप कहोगे सर सौ बाई। और वैसे भी मीना ने टोटल कितने पैसे निकलवाए हैं, दो हजार, यानी कि इन दोनों का योग कितना होना चाहिए, दोनों रुपयों का दो हजार होना चाहिए कि नहीं। तो रुपयों में तो दो हजार रुपए होने चाहिए, लेकिन नोट में ज्ञात करें तो पच्चीस नोट प्राप्त हुए। तो पचास रुपए के नोटों की संख्या एक्स है और सौ रुपए के नोटों की संख्या बाई है, दोनों को मिला दो तो दोनों के नोटों की संख्या कितनी है, पच्चीस है। ये दूसरा समीकरण है और ये पहला समीकरण है। इस तरीके से सॉल्व हो जाएगा। तो देखो चलो शुरुआत करते हैं और अच्छे से समझ आएगा। तो पचास रुपए और सौ रुपए के कितने कितने नोट हैं, तो हम मान लेते हैं कि माना, फिर हम लिखेंगे पचास रुपए के नोटों की संख्या। तो हमने लिखा पचास रुपए के नोटों की संख्या, तो वो कितनी हो गई, वो हमने एक्स मानी। फिर नीचे लिखेंगे सौ रुपए के नोटों की संख्या, तो वो हमने मानी है बाई। यानी हमने ये माना है कि पचास रुपए के जितने भी नोट होंगे वो एक्स होंगे और सौ रुपए के जितने भी नोट होंगे वो बाई होंगे। ये आप पहले ये करोगे, पचास रुपए के नोटों की संख्या एक्स मानोगे और सौ रुपए के नोटों की संख्या क्या मानोगे, बाई। फिर लिखोगे प्रश्नानुसार, तो यहाँ पे हमने लिखा प्रश्नानुसार। अब इसमें आपको क्या लिखना है, बहुत ध्यान से समझना कि कुल रुपए कितने हैं, दो हजार। टोटल पैसे वो कितने निकलवाने गई थी मीना, दो हजार रुपए। तो यहाँ पे लिखोगे कि कुल रुपए बराबर दो हजार, यही है ना। कुल रुपए कितने हैं? दो हजार। तो ये दिमाग लगाना है आपको कि पचास रुपए के नोटों की संख्या एक्स है, ठीक है। तो मैंने आपसे पूछा कि जैसे आप थोड़ा यहां पे लॉजिक लगाइए कि पचास रुपए के जैसे आपके पास नोटों की संख्या दो है तो कितने रुपए हो गए आपके पास? अगर पचास पचास के दो हैं आपके पास, नोटों की संख्या दो है और नोट है पचास का, तो आप कहोगे सर सौ रुपए हो गए। ठीक है, अच्छे से समझना, रटना नहीं सवाल को। उसी तरीके से मैंने आपसे कहा कि पचास पचास के नोटों की संख्या आपके पास चार है, तो आप कहोगे सर दो सौ हो गए। उसी प्रकार से मैंने आपसे कहा कि आपके पास पचास पचास के नोटों की संख्या छह है, तो आप क्या कहोगे? छह पंचे तीस, गुणा कर दोगे यानी तीन सौ हो गए। और उसी तरीके से उसी लय में मैंने आपसे पूछा कि आपके पास पचास पचास के नोटों की संख्या एक्स है, तो आपके पास कितने रुपए हो गए? तो आप कहोगे सर पचास एक्स। समझे बात को? यानी कि पचास रुपए के नोटों की टोटल संख्या कितनी है? एक्स है, और है वो पचास रुपए के, यानी कि पचास के नोट जितने भी होंगे उनकी टोटल वैल्यू होगी पचास एक्स, मतलब उतने रुपए बनेंगे वो। नोटों की संख्या बस पता चल जाए हमें तो हम बता देंगे रियल में कि कितने रुपए हैं पचास पचास के नोट मिला के। ठीक है, पचास पचास के नोट मिला के मीना को पचास रुपए के कितने टोटल नोट मिले हैं वो पता चल जाए तो वो ये भी पता चल जाएगा कि पचास पचास के लिफाफों में टोटल कितने रुपए बांट देगी वो। ठीक है, अब समझो, लेकिन हमें ये तो पता चल गया कि चलो ठीक है टोटल रुपया पचास पचास के नोटों का पचास एक्स होगा। इसी तरीके से सौ रुपए के नोटों की संख्या कितनी मानी है? सौ रुपए के नोटों की संख्या बाई मानी है तो सौ बाई हो जाएगा। तो सौ रुपए के नोटों की संख्या बाई है तो टोटल पैसा कितना हो जाएगा? सौ बाई। समझे आप बात को कि नहीं? बाई का गुणा होगा, नोटों की संख्या गुणा कर देंगे। जैसे मैंने आपसे कहा कि सौ रुपए की आपके पास दो नोट है तो आप कहोगे मेरे पास टोटल दो सौ हो गए। अब मैं आपसे कहूं कि सौ रुपए के नोट आपके पास बाई हैं तो आप कहोगे रुपया मेरा हो जाएगा सौ बाई। तो पचास एक्स और सौ बाई दोनों को मिला दोगे तो दो हजार आएगा कि नहीं आएगा? क्यों? क्योंकि मीना टोटल दो हजार रुपए निकलवाने गई थी, तो कुछ पचास के नोट मिले उसको, कुछ सौ के नोट मिले। अब पचास के नोट एक्स थे तो पचास एक्स टोटल रुपया हो गया, और सौ के नोट बाई थे तो टोटल सौ बाई रुपया हो गया। लेकिन दोनों को मिलाएंगे तो वो दो हजार होगा, होगा कि नहीं? तो कुल रुपए कितने होंगे? तो कुल रुपए होंगे पचास एक्स प्लस सौ बाई। कुल रुपए कितने होंगे? पचास एक्स प्लस सौ बाई, और टोटल दो हजार।
क्लियर हुआ? अब इसमें 50 का भाग पूरे समीकरण में जा रहा है तो हम दे सकते हैं। देखो 50 का यहाँ भी चला जाएगा, 50 दूनी 100, और यहाँ भी चला जाएगा 40 बार। तो हम क्या करेंगे, पूरे समीकरण में 50 से भाग कर देंगे। पूरे समीकरण में 50 से भाग करने पर, चलिए कर देते हैं। तो यहां जाएगा पचास एक्स बटे पचास, यहां भी भाग कर दिया, फिर सौ बाई में भी पचास का भाग कर दिया, और फिर दो हजार में भी पचास का भाग कर दिया, ताकि समीकरण सरल हो जाए। पचास से पचास कट जाएगा तो क्या आएगा एक्स, पचास दूनी सौ तो दो बाई हो जाएगा, और बराबर जीरो से जीरो कट गया ऊपर नीचे का, तो पाँच एकम पाँच, पाँच चौके बीस, और ये जीरो रहा, यानी चालीस। समीकरण एक बना देंगे इसको। ये हो गया पहला समीकरण। तो कुल रुपए कितने थे, दो हजार। कुल रुपए में पचास के नोटों की संख्या एक्स थी तो टोटल रुपया हो गया पचास एक्स, और सौ रुपए के नोटों की संख्या थी बाई तो टोटल रुपया हो गया सौ बाई। दोनों को मिला के कितने हो जाएंगे, दो हजार। पचास से भाग कर दोगे आ जाएगा। अब आगे लिखा है कि मीना ने कुल कितने नोट प्राप्त किए थे खानजाची से, पच्चीस नोट। इसका मतलब ये है कि तथा लिखेंगे कुल नोट, कुल नोट कितने थे, पच्चीस। उसने जब नोट गिने, पचास के भी शामिल हैं उसमें और सौ के भी हैं, तो कुल नोट उसने गिने तो पच्चीस नोट थे। लेकिन अपन को पता है कि पचास रुपए के नोट एक्स थे और सौ रुपए के नोट वाई थे, तो कुल नोट में एक्स प्लस वाई हो जाएंगे। पचास के भी नोट थे और सौ के भी नोट थे, तो एक्स प्लस वाई बराबर पच्चीस हो जाएगा। ये बनेगा तुम्हारा समीकरण दो। दोनों समीकरणों को विलोपन से हल कर देंगे, उत्तर आ जाएगा। तो अब हेडिंग डालेंगे विलोपन विधि से। तो अब विलोपन विधि में पहले पहला समीकरण लिख लेते हैं, इसको हम समीकरण एक बना देते हैं और दूसरा समीकरण भी लिख लेते हैं। अब इसके बाद हमने देखा कि इसमें x के गुणांक समान है, दोनों के चिन्ह समान है, तो घटा देते हैं। ठीक है, घटाने पर यहां से बिल्कुल सरल हो जाएगा। बाई का जरूरी नहीं है, अगर बाई का समान नहीं है तो x का देख लो, तो x का समान है, घटा देंगे तो इनके असली चिन्हों में गोला लग जाएगा। प्लस का है तो प्लस में गोला लगा के माइनस कर दो, प्लस में गोला लगा के माइनस कर दो, यहाँ भी प्लस में गोला लगा के माइनस कर दो। ऊपर का एक्स और नीचे का एक्स कट जाएगा। अब दो बाई में से एक बाई घटेगा तो एक बाई बच जाएगा, बराबर चालीस में से पच्चीस को घटा देना है तो दस में से पाँच जाएंगे तो बचेंगे पाँच। अब यहाँ एक उधार ले ली थी तो तीन बचा, तीन में से दो गए तो बचा एक, तो बाई का मान कितना आ जाएगा पंद्रह। बाई का मान समीकरण एक में रख देंगे वापस, तो लिखेंगे बाई का मान समीकरण एक में रखने पर।
तो समीकरण एक ये है, x प्लस दो बाई बराबर चालीस, तो x प्लस दो बाई की जगह पे पंद्रह बराबर चालीस, तो x प्लस पंद्रह दूनी तीस बराबर चालीस, तो x बराबर चालीस माइनस तीस, x बराबर दस बचेगा। चालीस में से तीस जाएंगे तो कितने बचेंगे, दस। तो यहाँ पे पता चला कि जो हमने x बाई माना था ना, देखो पचास रुपए के नोटों की संख्या x मानी थी, तो पचास के नोट थे x, तो लिखेंगे अतः पचास रुपए के नोटों की संख्या कितनी है बताओ, दस थी, कितनी, दस। और सौ रुपए के नोटों की संख्या कितनी थी बताओ जल्दी, पंद्रह। ठीक है, ये आंसर आ जाएंगे। अब आपको अच्छे से नोट करना है तो चलिए यहाँ से लिख लीजिए, इसके बाद यहाँ पे, इसके बाद ये, फिर इसके बाद यहाँ पे। ठीक है, अब अच्छे से लिख के प्रैक्टिस कर लो एक से दो बार, और आगे का वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में मिलेगा तो वो भी आप देख सकते हैं। Thank you.